नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शरण। विदेशों में रहने वाले भारत के खिलाफ और जहर उगलने वाले खालिस्तानी और विरोधियों के ऊपर अब केंद्र की मोदी सरकार ने कसा है शिकंजा। जी हां, अब मोदी सरकार ने जो है वो विदेश में रहने वाले विरोधियों के जो है वो 102 oci card जो है वो कैंसिल कर दिए हैं। देखिए, ये बड़ा मामला जो है वो सामने आया है और इसकी जानकारी जो है वो सूचना के अधिकार के तहत जो है वो कल आर्टिकल 14 में दी गई है। जिस तरीके से विदेशों में रह, रहकर जो है वो विदेशी पासपोर्ट लेकर जो है वो भारत के खिलाफ जहर उगलने वाले विरोधियों के खिलाफ जो है ये एक्शन लिया गया है। और उन लोगों के जो कार्ड थे यानी कि ओवरसीज सिटीजनशिप ऑफ इंडिया का जो कार्ड था उसे रद्द कर दिया गया है और उसकी सूची में आने वाले लोग जो हैं वो 112 प्रवासी यानी कि इनके जो हैं वो भारतीय नागरिक कार्ड रद्द कर दिए गए हैं। और देखिए, ये फैसला जो आज लिया गया है और 102 लोगों का जो भारतीय नागरिक कार्ड रद्द किया गया है, ये एक्शन लेने की तैयारी में जो है वो सरकार काफी दिनों से थी और कार्ड रद्द करने की जो है वो बात की जा रही थी। जिस तरीके से हमने पिछले दिनों ही देखा कि किस तरीके से चाहे फिर वो अमेरिका हो, ब्रिटेन हो या फिर यूके हो, इसी तरीके के कई देशों में यानी कि विदेशों में जो है वो भारत के खिलाफ खालिस्तानी के साथ साथ कई विरोधियों ने जो है वो भारत के दूतावास पर हमला किया, भारत के खिलाफ जो है वो साजिशें रची और उनको जो है वो पहले ही चिन्हित कर लिया गया था। और अब भारत सरकार ने जो है वो 102 प्रवासी भारतीय नागरिक यानी कि 102 प्रवासी भारतीय नागरिक कार्ड रद्द कर दिए गए हैं, जिसकी जानकारी भी कल केंद्र सरकार की तरफ से दी गई है। और देखिए, भारत की विदेशी नागरिकता यानी कि आज अगर ये कार्ड रद्द हुए हैं तो इसका मतलब ये है कि जो लोग जो पहले ही भारत विरोधी बयान तो देते हैं पर उनके घर और प्रॉपर्टियां भारत में भी हैं और अगर वो विदेश में रह रहे हैं और उनके पास अब सिटीजनशिप जो है वो वहां की है और अब अगर उन्हें इंडिया वापस आना है, वो भारत आना चाहते हैं, चाहे फिर वो घूमने के लिए हो, किसी रिश्तेदार के घर पर हो, तो अब उन्हें उन्हें जो है वो वीजा लेना पड़ेगा। और वीजा जो है वो इस आधार पे मिलेगा, पूरी जो हिस्ट्री है वो देखी जाएगी। और देखिए, इसी के साथ जो है वो भारत के भारत में रहने वाले जो अधिकारी हैं जो कि वीजा देने का काम करते हैं, जो कि वीजा देते हैं लोगों के लिए, वो पूरी हिस्ट्री देखेंगे और उसके बाद ही जो है वो उन लोगों को वीजा दिया जाएगा जिन लोगों का oci card जो है वो रद्द किया गया है आज मोदी सरकार की तरफ से। देखिए, ये कदम उठाना बेहद जरूरी था और काफी दिनों से जो है वो जनता की तरफ से इस पूरे मामले पर मांग भी हो रही थी कि केंद्र सरकार को जो है वो इन लोगों का oci card रद्द कर देना चाहिए जो कि भारत के नागरिक यानी कि भारत में संपत्ति, भारत में सारी चीजें, पर अगर विदेश का पासपोर्ट लेते ही भारत के खिलाफ किस तरीके से साजिश जो है वो रची जाती है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं आपको बताऊं तो देखिए पन्नू और इसी के साथ कई ऐसे लोग हैं जो कि कनाडा में रहकर भारत के खिलाफ ही साजिश रचते हैं और उनकी संपत्तियों पर जो है वो कुछ ही दिन पहले जो है वो बड़ा शिकंजा कसा गया था सरकार की तरफ से और खालिस्तानी पन्नू की संपत्ति को भी जब्त कर लिया गया था। और अगर हम बात करें ओसीआई की तो देखिए आज जो है वो 112 भारत विरोधी और ऐसे लोग जो कि हमेशा भारत के खिलाफ जहर उगलने का काम करते हैं या खालिस्तानियों का जो है वो oci card रद्द कर दिया गया है। और बात अगर हम करें 2023 की तो देखिए 2023 में जो है वो अशोक स्वाइन का जो है, अशोक स्वान का जो है वो भी oci कार्ड रद्द कर दिया गया था, जिसको लेकर अशोक स्वान की जो है वो भी बौखलाहट नजर आई थी और उन्होंने इस पूरे मामले को लेकर जो है वो याचिका डाल दी थी केंद्र सरकार के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में। कल जिस पर फैसला आ चुका है, यानी कि ओसीआई रद्द होते ही जो है वो बौखला उठे अशोक स्वान, जो एक तरफ ये कहते हैं कि वो भारत के नागरिक हैं और आज उन्हें oci कार्ड रद्द होने पर इतनी ज्यादा बौखलाहट सामने आ रही है। और ये वही अशोक स्वान जो कि 2023 में जो है वो इस तरीके के ट्वीट यानी कि एक्स पर पोस्ट भी किया करते थे कि देश को बचाए रखने के लिए पाकिस्तान को जो है वो आईएमएफ से सिर्फ जो है वो एक अरब रुपया चाहिए, एक अरब डॉलर की जरूरत है, जितना पैसा जो है वो Modi ने अपने लग्जरी विमानों में लगा दिया है। यानी कि प्रधानमंत्री या देश को लेकर इस कदर और पाकिस्तान को ज्यादा अच्छा देश या पाकिस्तान परस्ती करने वाले लोगों के ऊपर अगर केंद्र सरकार ने 2023 में एक्शन लिया था और अशोक स्वान जैसे लोगों के जो है वो ओसीआई रद्द कर दिए हैं थे, तो किस तरीके से इन लोगों की जो है वो बौखलाहट नजर आई और इन लोगों की तरफ से कहा गया कि ये ठीक नहीं है और मामला जो है वो केंद्र सरकार के खिलाफ यानी कि याचिका जो है वो लगाई गई। और देखिए अगर हम बात करें overseas citizen of India card की, तो ये जो है ये कार्ड जो है वो भारत सरकार की तरफ से 45 लाख से ज्यादा लोगों के पास जो है ये कार्ड है। और अनुच्छेद 14 के सूचना के अधिकार के जवाब में केंद्र सरकार ने भारतीय विदेशी नागरिक कार्डों को रद्द करने के औचित्य के रूप में जो है वो नागरिक अधिनियम 1955 की धारा और सात डी का हवाला दिया है। देखिए कानून की अगर सात डी में कहा गया है कि अगर भारतीय विदेशी नागरिक कर कार्ड जो है वो रद्द किए जा सकते हैं यदि वे धोखाधड़ी से प्राप्त किए गए हों, यदि वो।
कार्ड धारक से संविधान के प्रति असहमति दिखाई हो और युद्ध के दौरान अगर किसी दुश्मन की सहायता की हो, तब भी इन कार्डों को कैंसिल किया जा सकता है। कि कारावास यानी कि अगर जो व्यक्ति विदेश में रहकर अगर जेल जाता है या गलत काम करता है तो उसके भी oci card को रद्द किया जा सकता है। यानी कि जिस समय पर इन कार्डों को बनाया गया था, उसी समय पर कुछ शर्तें और कुछ नियम जो हैं वो भी बनाए गए थे और इन शर्तों और नियमों को ना मानने वाले लोगों के खिलाफ जो है एक्शन लिया गया है, जिसमें अब 102 लोग जो हैं वो और भी जुड़ चुके हैं, यानी कि सूचीबद्ध हो चुके हैं। और देखिए, उनके हित में ऐसा करना आवश्यक हो और भारत की संप्रभुता, अखंडता और सुरक्षा पे अगर कोई आघात करता है, उसको लेकर अगर कोई बेकार की बयानबाजी करता है तो उसका भी oci कार्ड जो है वो रद्द किया जा सकता है। ये बड़ी बात जो है, ये तमाम चीज सेवन डी में लिखी गई थी और उन्हीं का पालन ना करने वाले लोगों का जो है वो oci कार्ड रद्द किया गया है। और देखिए, इसी के साथ अगर हम बात करें कि जब कई सारे सवालों के जवाब जब पूछे गए तो केंद्र सरकार की तरफ से इस बात पर भी जानकारी दी गई कि भारतीय जनता पार्टी यानी कि मोदी सरकार के सत्ता में आने से पहले 2004 से 2014 के बीच जो है वो overseas citizen of India card रद्द किए जाने की संख्या के बारे में केंद्र ने समाचार पोर्टल को बताया है कि उनके पास अभी इतनी जानकारी नहीं है, पर 2021 में केंद्र ने नए प्रतिबंधों की एक श्रृंखला पेश करते हुए जो है वो अधिसूचना जारी की और उन्होंने बताया कि ये oci कार्ड जो है आखिरकार क्यों रद्द किए गए हैं और आखिरकार इसके पीछे क्या कारण है। और देखिए, अगर हम बात करें कि अगर भारत सरकार की इस पूरे मामले को लेकर बात करें तो जहां एक तरफ 2004 से 2014 के बीच की जानकारी जो आंकड़े हैं वो सामने नहीं आए हैं, पर देखिए इसी के साथ अगर हम बात करें मई 2023 तक जो है, यानी कि 2004 से 2023 तक की बात जो है वो सामने आ रही है। और इसी के साथ देखिए अगर 2023 तक की बात करें तो उसमें आंकड़े सामने आ रहे हैं दो लाख चौरासी हजार पांच सौ चौहत्तर overseas citizen citizen of India card रद्द किए गए हैं। और देखिए ये रद्द कार्ड किए गए हैं तो इसके पीछे कई कारण रहे हैं। पहला कारण ये रहा है कि कार्ड उन लोगों के रद्द किए गए जो इसी सूची में शामिल हैं, जिन्होंने जो है वो सेवन डी के द्वारा किए गए जो कानून दिए गए थे, जो पालन करना था इन तमाम चीजों का, उनका पालन नहीं किया गया, या फिर गलत तरीके से जो है वो oci कार्ड हासिल किया गया है, या फिर किसी का अगर oci कार्ड खो गया तो उसका भी रद्द किया गया। और यही ब्यौरा और जो आंकड़े हैं ये उसमें शामिल होते हैं, जिस पर केंद्र सरकार की तरफ से ये जानकारी दी गई है कि ये वो तमाम OCI कार्ड हैं जिन्हें अभी तक रद्द किया गया है, जिसमें दो लाख चौरासी हजार पांच सौ चौहत्तर का आंकड़ा है। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।